परमेश्वर के दैनिक वचन आज ऐसे लोग हैं जो अभी भी नहीं समझते कि परमेश्वर ने कौन सा नया कार्य आरंब किया है। अन्यजाती राष्ट्रों में परमेश्वर ने एक नई शुरुवात की है। उसने एक नया युग प्रारंब किया है और एक नया कार्य शुरू किया है। और वो इस कार्य को मौाब के वन्शजों पर कर रहा है। क्या ये उसका नवीन तम कार्य नहीं है। पूरे इतिहास में पहले कभी किसी ने इस कार्य का अनुभव नहीं किया है। किसी ने कभी इसके बारे में नहीं सुना है। समझना तो दूर की बात है परमेश्वर की बुद्धी परमेश्वर का चमतकार परमेश्वर की अगेयता परमेश्वर की महांता परमेश्वर की पवित्रता सब कार्य के इस चरण के माध्यम से प्रकट किये जाते हैं जो की अंत के दिनों का कार्य है क्या ये नया कार्य नहीं है ऐसा कार्य जो मानव की धारनाओं को खंडित करता है ऐसे लोग भी हैं जो इस प्रकार सोचते है चुँकि परमेश्वर ने मुवाब को शाप दिया था और कहा था कि वो मुवाब के वन्शजों का परित्याग कर देगा तो वो उन्हें अब कैसे बचा सकता है ये अन्यजाती के वे लोग हैं जिन्हें परमेश्वर द्वारा शाप दिया गया था और इस्राइल से बाहर निकाल दिया गया था इस्राइली उन्हें अन्यजाती के कुत्ते कहते थे हर एक की द्रिष्टी में वे न केवल अन्य जाती के कुत्ते हैं बलके उससे भी बक्तर विनाश के पुत्र हैं कहने का तात पर ये ये कि वे परमेश्वर द्वारा चुने हुए लोग नहीं है वे इसराइल की सीमा में पैदा हुए होंगे लेकिन वे इसराइल के लोगों से संबंधित नहीं थे और अन्य जाती राष्ट्रों में निश्कासित कर दिये गए थे ये सबसे हीन लोग हैं चुनकि वे मानवता के बीच हीन तम है यही कारण है कि परमेश्वर एक नए युग को आरंभ करने का अपना कार्य उनके बीच करता है क्योंकि वे ब्रष्ट मानवता के प्रतिनिधी हैं परमेश्वर का कार्य चैनात्मक और लक्षित है जो कार्य वो आज इन लोगों में करता है वो स्रिष्टी में किया जाने वाला कार्य भी है नूह परमेश्वर का एक स्रिजन था जैसे कि उसके वन्शज है दुनिया में हाड मांस से बने सभी प्राणी परमेश्वर के स्रिजन है परमेश्वर का कार्य संपूर्ण स्रिष्टी पर निर्देशित है ये इस बात पर आधारित नहीं है कि स्रिजित किये जाने के बाद किसी को शापित किया गया है या नहीं उसका प्रबंधन कार्य समस्त स्रिष्टी पर निर्देशित है केवल उन चुने हुए लोगों पर नहीं जिन्हें शापित नहीं किया गया है चुंकि परमेश्वर अपनी स्रिष्टी के बीच अपना कार्य करना चाहता है इसलिए वो इसे निश्चित रूप से सफलता पूर्वक पूरा करेगा और वो उन लोगों के बीच कार्य करेगा जो उसके कार्य के लिए लाभदायक हैं इसलिए जब वो मनुश्यों के बीच कार्य करता है तो सभी परमपराओं को तहस नहस कर देता है उसके लिए शापित ताडित और धन्य शब्द निरर्थक हैं यहूदी लोग अच्छे हैं इसराइल के चुने हुए लोग भी अच्छे हैं वे अच्छी क्षमता और मानवता वाले लोग हैं प्रारंभ में यहोवा ने उनहीं के बीच अपना कार्य आरंभ किया और अपना सबसे पहला कार्य किया परन्तु आज उन पर विजय प्राप्त करने का कार्य अर्थहीन होगा वे भी स्रिष्टी का एक हिस्सा हो सकते हैं और उनमें बहुत कुछ सकारात्मक हो सकता है किन्तु उनके बीच कार्य के इस चर्ण को कार्यानवित करना बेमतलब होगा परमेश्वर लोगों को जीत पाने में सक्षम नहीं होगा नहीं वो स्रिष्टी के सारे लोगों को समझाने में सक्षम होगा जो की उसके द्वारा अपने कार्य को बड़े लाल अजगर के राश्ट्र के इन लोगों तक ले जाने का आशय है यहां सबसे अधिक महत्व पूर्ण उसका युग आरंभ करना उसका सभी नियमों और मानवीय धारनाओं को खंडित करना और समपूर्ण अनुग्रह के युग के कार्य का समापन करना है यदि उसका वर्तमान कार्य इसराइलियों के मध्ध किया गया होता तो जब तक उसकी छह हजार वर्षी प्रबंधन योजना समाप्त होने को आती हर कोई ये विश्वास करने लगता कि परमेश्वर केवल इसराइलियों का परमेश्वर है कि केवल इसराइली ही परमेश्वर के चुने हुए लोग है कि केवल इसराइली ही परमेश्वर का आशीश और प्रतिग्या विरासत में पाने योग्य है अंत के दिनों के दोरान बड़े लाल अजगर के राश्ट्र के अन्यजाती देश में परमेश्वर का देहधारण संपूर्ण स्रिष्टी के परमेश्वर के रूप में परमेश्वर का कार्य पूरा करता है वो अपना संपूर्ण प्रबंधन कार्य पूरा करता है और वो बड़े लाल अजगर के देश में अपने कार्य के केंद्रिय भाग को समाप्त करता है कार्य के इन तीनों चर्णों के मूल में मनुष्य का उधार है अर्थात संपूर्ण स्रिष्टी से स्रिष्टी करता की आराधना करवाना इस प्रकार कार्य के प्रत्येक चर्ण का बहुत बड़ा आर्थ है परमेश्वर ऐसा कुछ नहीं करता जिसका कोई अर्थ या मूल नहो एक ओर कार्य का ये चर्ण एक नए युग का सूत्रपाद और पिछले दो युगों का अंत करता है दूसरी ओर ये मनुष्य की समस्त धारणाओं और उसके विश्वास और ज्ञान के सभी पुराने तरीकों को खंडिक करता है पिछले दो युगों का कार्य मनुष्य की विभिन धारणाओं के अनुसार किया गया था किन्तु ये चरण मनुष्य की धारणाओं को पूरी तरह मिटा देता है और ऐसा करके वो मानवजाती को पूरी तरह से जीत लेता है मुवाब के वन्षजों के बीच किये गए कार्य के माध्यम से उसके वन्षजों को जीत कर परमेश्वर संपूर्ण ब्रहमांड में सभी लोगों को जीत लेगा ये उसके कार्य के इस चरण का गैनतम अर्थ है और यही उसके कार्य के इस चरण का सबसे मूल लिवान पहलू है भले ही तुम अब जानते हो कि तुम्हारी अपनी हैसियत निम्द है और तुम कम मूल लिके हो फिर भी तुम ये महसूस करोगे कि तुम्हारी सबसे आनंददायक वस्तु से भीट हो गई है तुमने एक बहुत बड़ा आशीश विरासत में प्राप्त किया है एक बड़ी प्रतिग्या प्राप्त की है और तुम परमेश्वर के इस महान कार्य को पूरा करने में सहायता कर सकते हो तुमने परमेश्वर का सच्चा चहरा देखा है तुम परमेश्वर के अंतरनिहित स्वभाव को जानते हो और तुम परमेश्वर की इच्छा पर चलते हो परमेश्वर के कार्य के पिछले दो चरण इसरायल में संपन्न किये गए थे यदि अंत के दिनों के दोरान उसके कार्य का ये चरण भी इसरायलियों के बीच किया जाता तो न केवल संपूर्ण स्रिष्टी मान लेती कि केवल इसराइली ही परमेश्वर के चुने हुए लोग हैं, बल्कि परमेश्वर की संपूर्ण प्रबंधन योजना भी अपना वांचित परिणाम प्राप्त न कर पाती। जिस समय इसराइल में उसके कार्य के दो चरण पूरे किये गए थे, उस दोरान अन्य जाती राष्ट्रों के बीच न तो कोई नया कार्य, न ही नया युग प्रारंभ करने का कोई कार्य किया गया था। कार्य का आज का चरण, एक नए युग के सूत्रपात का कार्य, पहले अन्य जाती राष्ट्रों में किया जा रहा है, और इतना ही नहीं, प्रारंभ में मुआब के वन्शजों के बीच किया जा रहा है, और इस प्रकार संपूर्ण युग का अरंभ किया गया है। परमेश्वर ने मनुष्य की धारणाओं में नित, किसी भी ज्यान को बाकी नहीं रहने दिया, और सबखंडित कर दिया। विजय प्राप करने के अपने कार्य में उसने मानवी धारणाओं को, ज्यान के उन पुराने आरंभिक मानवी तरीकों को तवस्त कर दिया है। वो लोगों को देखने देता है कि परमेश्वर पर कोई नियम लागू नहीं होते, कि परमेश्वर के मामले में कुछ भी पुराना नहीं है। कि वो जो कार्य करता है, वो पूरी तरह से स्वतंत्र है, पूरी तरह से मुक्त है, और कि वो अपने समस्त कार्य में सही है. वो स्रिष्टी के बीच जो भी कार्य करता है, उसके पूरी तरह से समर्पित होना चाहिए, उसके समस्त कार्य में अर्थ होता है, और वो उसकी अपनी इच्छा और बुद्धी के अनुसार किया जाता है। मनुष्य की पसंद और धारणाओं के अनुसार नहीं अगर कोई चीज उसके कार्य के लिए लाबदायक होती है तो वो उसे करता है और अगर कोई चीज उसके कार्य के लिए लाबदायक नहीं होती तो वो उसे नहीं करता चाहे वो कितनी ही अच्छी क्यों नहो वो कार्य करता है और अपने कार्य के अर्थ और प्रयोजन के अनुसार अपने कार्य के प्राप्त करताओं और स्थान का चैन करता है कार्य करते हुए वो पुराने नियमों से चिपका नहीं रहता नहीं वो पुराने सूत्रों का पालन करता है इसके बजाए वो अपने कार्य की योजना उसके माइने के अनुसार बनाता है अन्तता वो वास्तविक प्रभाव और प्रत्याशित लक्ष प्राप्त करेगा यदि तुम आज इन बातों को नहीं समझते तो इस कार्य का तुम पर कोई प्रभाव नहीं होगा प्रभाव प्रभाव नहीं होगा